अगते आपका हमारे चैनल और टेक्निकल सोदिशन में तो दोस्तो आपने अगर Amazon का Kindle जो की एक Online Book Reader एप है उस पे अगर आपने सब्सक्रिप्शन किया है तो आपको अगर इसे अभी कैंसल करना है तो आप इसे किस तरह से कर सकते हो यहाँ पे दोस्तो यह एक मन्त का आपको फ्री में सब्सक्रिप्शन यहाँ पे प्रोवाइड करता है लेकिन एक तो एक महिना होने के बाद अटो डेबिट के जरीए यहाँ पे आपको जो पैसा होता है वो यहाँ पे कट होता है तो आपको अगर इसे बन करना है तो आपको इसे किस तरह से बन करना है यह मैं आज की वडियो में आपको यहाँ पर डिटेल में बतने वालो है तो इसके लिए दोस्तो आपको यहाँ पर Amazon पर जाना होगा तो मैं यहाँ पर Amazon को open करके लेता हूँ उसके बाद दोस्तों नीचे जो three lines यहाँ पे दिख रहे हैं जहाँ पे मैंने red border line में यहाँ पे दिखा है वहाँ पे आप click कर लिजे उसके बाद आपके सामने इस तरह का एक page आएगा तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे चार options दिखाई दे रहे है orders, buy again, account or list तो यहाँ पे आपको account पे click करके लिए ना है उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह के बहुत सरे options यहाँ पे आने वाले तो आपको यहाँ पे orders और account settings यहाँ पे मिल रहे है तो आपको यहाँ पे account setting में जाना होगा और वहाँ पे आपको नीचे membership and subscription यहाँ पे नीचे मिल रहे है यहाँ पे मैंने red borderline में यहाँ पे दिखाए है आपको mark करके तो यहाँ पे आपको click करके लिए ना है तो मैं यहाँ पे click करके लेता हूँ उसके बाद दोस्तों जो भी Amazon के features यानि कि जो Kindle की membership है या Prime Video की membership है जो भी आपके mobile पे यहाँ पे activate है उसका पूरा data आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका Kindle Unlimited का subscription है वो यहाँ पे enable है और दोस्तों यहाँ पे यह दिखा रहा ही कि आपको 169 per month के लिए यहाँ पे चार्ज किया जा रहे तो दोस्तों यहाँ पे आपको इसे cancel करनी है तो आपको यहाँ पे kindle unlimited setting पे यहाँ पे click करके लेना होगा तो मैं यहाँ पे click करके लेता हूँ मैं यहाँ पे Cancel Kindle Unlimited पे क्लिक करके लेता हूँ तो यहाँ पे यह दुस्तों आपको यह पूछ रहा है कि आप इसे सच में कैंसल करना चाहते तो आपको यहाँ पे नीचे दो options बिल रहे Keep My Membership और Cancel My Membership तो आप अगर इसे Keep करते तो यहाँ पे इसे चालू रहे गया और आपको अगर इसे Cancel करना है तो आपको यहाँ पे फिर से Cancel Membership पे क्लिक करना होगा तो मैं यहाँ पे Cancel Membership पे क्लिक करके लेता हूँ तो जैसे मैं इसे Cancel करता हूँ यहाँ पे एक मैसेज मुझे आ गया और यहाँ पे your membership has cancer ऐसा मुझे यहाँ पे notification भी मिल गया है तो दोस्तो उसके बाद आपका यहाँ पे कोई भी monthly charges यहाँ पे cutting नहीं होने वाला है तो दोस्तो अगर यह वीडियो आपको informative लगता है और पसंद आता है तो आप इस वीडियो को like कीजिए और जादे से जादे शेयर कीजिए तो चलिए दोस्तो आज के लिए पस इतना ही धन्यवाद वन्ले मातरों